नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आपने कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में ठेचे का नाम सुना होगा या फिर ठेचे को ज़रूर खाया होगा। ठेचा जो है ना, मूंगफली, लहसुन और हरी मिर्ची को मिलाकर बनाया जाता है। ये जो ठेचा होता है ना, इसे रोटी पराठे के साथ वैसे खाता है। मुंबई महाराष्ट्र में इसे काफ़ी लोग खाना पसंद करते हैं, पर आज हम ठेचा तो नहीं बनाएंगे, पर ठेचे वाले आलू बनाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। उसके लिए देखिए मैंने तीन उबले हुए आलू ले लिए, यानी कि बॉयल पटेटोज़ ले लिए हैं। इसके ऊपर का जो छिलका है वो हमें इस तरह से कुछ निकाल लेना है। तो तीनों को मैंने इसी तरह से निकाल लिया है और इसे हमें टुकड़ों में काटना है। अब देखिए ये जो आलू है ना, इसके जो टुकड़े हैं आपको ज़्यादा छोटे भी नहीं करने हैं और ज़्यादा बड़े भी नहीं करने हैं, कुछ इस तरह से टुकड़े करना। तो मैंने तीनों आलू के इसी तरह से टुकड़े कर लिए हैं। अब हम ठेचे वाले आलू बनाना शुरू करते हैं। गैस को ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है और ये जो ठेचे, ठेचा बनता है ना, हमेशा वो सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। तो एक चम्मच सरसों के तेल में आपको चौथाई चम्मच जीरा और ना इसके अंदर दो बड़े चम्मच कच्ची मूंगफली, आठ से दस लहसुन की कलियां छीलकर और चार से पाँच हरी मिर्ची। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ठेचे में बस ये तीन चीज़ें इस्तेमाल होती है। बस अब इसे लगातार चलाते जाना और इसे अच्छे से भूनने, भूनते जाना है। तो बस इसी तरह से चलाते जाएंगे। आप धीरे-धीरे देखेंगे कि मूंगफली, हरी मिर्ची, लहसुन तीनों ही अच्छे से भुन चुकी है। तो कुछ ये इस तरह से हो जाएगी लगभग तीन से चार मिनट के बाद। तो बस इसे निकाल लेना है और इसे एक ओखली में डाल देना है। अब आप इसे ओखली बोलते हैं, सिलपट्टा बोलते हैं, क्या बोलते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताना। हम इसे ओखली ही बोलते हैं। तो इसके अंदर डालकर अब इसे आपको कूटना है। तो इसे कूटने समय आपको ये ध्यान रखना है कि इसे दरदरा कूटना है, इसे एकदम पेस्ट मत बना देना, इसे दरदरा ही कूटना है। तो बस ये कुछ इस तरह से ठेचा होता है और सच्ची में ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर ये आपका ठेचा बनकर तैयार है, पर आज इसे हम ठेचे वाले आलू बनाएंगे। तो ये देखिए दरदरा मैंने कूट लिया। अब ये जो कढ़ाई में बचा हुआ तेल था ना, इसके अंदर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर ये उबले हुए आलू के टुकड़े डाल देंगे कटे हुए, और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से भुनेंगे लगभग एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से। उसके बाद इसके अंदर ये जो ठेचा है ना, जो हमने कूट के रखा था, वो इसके अंदर डाल दें और इसे तीन से चार मिनट के लिए और अच्छे से भुनें। तो बनकर तैयार है आपके ये बढ़िया से ठेचे वाले आलू। अब आप चाहे इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ ले या दाल चावल बनाए तो साइड में ये ले सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मैं तो जब भी ये बनाती हूँ तो ऐसे ही खाना ज़्यादा पसंद करती हूँ, पर आपको जैसे समझ में आप वैसे इसे ले सकते हैं। कुछ अलग है, वही आलू है, वही सारी मसाले हैं, पर कुछ तरीका अलग है इसका बनाने का। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।